हेलो फ्रेंट्स मैं हुआ अन्न बुर्णा और आपका स्वागत है मेरे कीचेन में आज मैं पनाने वाली हूँ खोवा और नारियल के बहुती स्वादिश्ट मौदक जो गर्णेश जी के बहुत प्रीय भी है तो आएए देखते इसके लिए हमें किन-किन चीज़ों क्या आव सबसे पहले हम लोग आटा बना के रख लेते हैं मैंने लिया एक कटोरी मैदा एक बावल में डाला है उसके बाद मैंने इसमें डाला है एक पिंच नमक और बन फोर्टी स्पून जितना शकर यह दोनों ऑप्शनल है पर यह डालने से मोदक के ऊपर का लेयर बहुत अच्छ इसका मतलब मोयन परफेक्ट है अगर ऐसा नहीं होता है तो थोड़ा सा ओल आप डाल लेना उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका एकदम नरामाटा बनाना है नरामाटा बना के अब मैं इसको धक के आधे खंटे के लिए रख दूंगे अब आटा बनके स्मैश करते हुए दो मिनट तक धीमियाश पे बुनना है उससे जादा नहीं बुनना है अदर्वास खोवा जल जाएगा और इसमें से घी अलग होना स्टार्ट हो जाएगा अब मैं इसमें डाल रही हूँ डेसिकेटिड को नट खोबरा किस इसको भी मैं अच्छे से भून कर पिगल जाएगा और स्टफिंग ठंडा होने के बाद हाट भी हो जाएगा और टेस्ट भी अच्छा नहीं रहेगा अब सारी चीज़ेसे से मिक्स हो गई मैं डाल रही हूँ ड्राइफूट सबसे पहले मैं डाला है काजू बादाम किश्मिश सारी चीजों को पिरे एकद इनको में रखे हु साइड में अब हमारी स्टफिंग भी अच्छे से ठंडी हो गये इसको एक बार और अच्छे से मैं मैं मैश करते हूँ इसको भी मैं बनाते मोदक मैंने एक आटे की लोई लिये हैं अब उसको में पतला बेल रही हूँ हमें बहुत ज़्यादा मोटा भी एक को फोल करें, जैसे हम लोग plates बनाते, उस तरीके से बना के, सेंटर में लाके औसे दबाना है। फिर उसके बाद उपर अच्छे से ुफाते हुए उन्हें hi देना है, उठाते हुए, इस तरीके से, बन गया है। अगर आप से हाथ से शेप नहीं बनता है तो आप मोदग बिना के जो हमारा फॉक होता है उससे साइड से दबाते हुए आप इस तरीके से भी शेप दे सकते हो सारे मोदग बन गए है तेल भी गरम हो गया अब मैं एक-एक मोदग डालते हुए इन्हें अच्छे से फ्राय करऊगी तेल अच्छे से पहले गरम किया फिर उसके बाद मैंने गयज का फ्रिम स्लो कर दिया बाद मोदक दालें, जितने एक बार में आते हैं उतने ही डालना बाद मौदक के आ करना है हलके हातों से इनने पलटते हुए फ्राइ करना है अगर लोग बहुत जोर से पर्टेंगे तो मोदक फट जाएगा और उसका शेप भी बगड़ जाएगा हलके हाँ से पलटना है, पलट के एक दो मिनट वेट करूँगी, उसके बाद फिर से मैंने अब पोजिट से टर्न करके उपर नीचे करते हुए इन्हें गोल्डन ब्राउन होते तक फ्राइ करूँगी, पिछली वीडियो में मैंने मुमफली और तिल्ली के मोदक की रेसिपी की थी, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप बना के जरूर देखिएगा, सारे मोदक बन गे है, मैं ऐसे निकाल रही हूँ, निकाल के इसी तरीके से मैं बाकी सारे मोदक भी फ्राइ कर लूँगी, ये मोदक बना के आप वन विक तक स्टोर कर के रख सकते हो, ये मोदक का टेस्ट भी बहुत अच्छा है, वैसे भी ये गनेश जी का बहुत ही प्रियब हो गया, आप सारे मोदक बन गे, मैं आपको एक तोड़ के दिखा रही हूँ, आप देख सकते, उपर से क्रिस्पी, अंदर से एकदम मावा और ड्राइफूट से बहुत ही स्वादिश्ट मोदक बनके रेड़ी है, आप भी इसे बिनाएए, गनेश जी को भोग लगाएए, और खाकर बताएए कैसा लगा, आचा लगा हो, तो लाइक, शेर और सब्स्राइब करें, थैंक यू